लॉक अप भले ही खत्म हो गया हो लेकिन शो के खिलाडी अभी भी किसी ला किसी वज़ा से खबरों में बने हुए हैं कुछ ऐसा ही डिजाइनर साइशा सिंदे के साथ भी देखने को मिला फिनाले से ठीक पहले साइशा शो से निकल गई थी शाइशा ने दोस्त मुनावर फारुगी की जीत पर खुशी मनाई तो वहें पायल रहतगी को लेकर कुछ ऐसा कहा कि जिसकी वज़ा से वो खबरों में हैं साइशा सिंदे ने पायल रहतगी के शो में फर्स्ट रनर अरप होने पर कहा कि पायल में भी सारी गुण हैं जिसके चलते वो विज़ेता बन सकती थी लेकिन वो नहीं चाहती थी कि वो शो जीते लेकिन नहीं चाहती थी कि पायल शो जीते बिकास इस शो का विज़ेता इंस्पिरेशन होना जहीं इस जोग का जो विनर है वो एक example सेट करना चाहिए इस तरीके से पायल ने अपना गेम खेला था मुझे नहीं लगता कि वो किसी भी आंगल से inspiring है क्योंकि 20 contestants में, 20 कैदियों में अगर आपका एक भी दोस्त नहीं है तो वो पताता है कि आप कैसे वो तो आप नहीं चाहती थी पायल को जिदना तो आप मुनवर को ही विनर बेंते देखना चाहती थी या किसी और को मेरे जो दोस्त बने थे शो में मुनवर, पुनम, अंजली मैं इन में से कोई भी अगर शो जीता तो बहुत कुछ होती लेकिन इस लिस्ट में मैं आजमा को भी आइड करना चाहूंगी अगर आजमा भी ये शो जीती तो मैं बहुत कुछ होती तो आप फिनाले में अगर आप होती तो आप अपने साथ किसको देखना चाहती थी फिनाले में अगर मैं होती तो तो डेफिनेटली अगर मैं मुनवर के सामने जीती तो यह बहुत मिजाता है आप जब वापस अंदर आई तो आपने कहा कि मुनवर को आप सपोर्ट करने जा रही हो तो इस बात में कितनी सच्चाई थी इस बात में कितनी सच्चाई थी वो तो result आपने देखी लिया है पूनम की भी इसलिए जब जो लास्ट अरीना डास्क हुआ था मैंने यह भी कहा था कि आप लीज मुझे लॉक आउट कर दो अर पूनम को रखो इसके बारे भी जनता काफी बात करें तो उसके बारे मात कहना चाहोगी टिकेट टु फिनाले का जो ब्रिक का टास्क था वहां मैं अंजली को सपोर्ट कर रही थी और जो अंजली ने चाहा मैंने किया साइशो सिंदे ने अपने और मुनवर की बार्डनिंग से जुड़े सवाल पर कहा ये कोई प्लैनिंग नहीं था आपके और मुनवर की प्लाटीम जो काफी अची लग रही थी जनता को सो उसके बारे मैं अब कहने चाहाँ बहुत अची बात है कि लोगों को पसंद आया लेकिन मैंने कुछ ऐसे सोचके नहीं किया था कि लोगों को पसंद आया इसलिए मैं अब करूंगी मेरे जो देल से बाते हो रही थी मैं कर रही थी और मुनवर जिस तरीके से मुझे टीट कर रहा था जिस तरीके से वो मेरी छ मेरे बोड़ी में जैलेसी का हड़ी है ही नहीं में जैलेसी तो मैरे में विल्कल नहीं है लेकिन हा मै जरूर चाहती थी कि जो मेरे दोस्तों है के जैंगे जयाए जिनका नाम हुआข ऑगे नहीं जाये ईढ़ सब्सक्राइब और वो आगे नहीं जाये, मेरे में कोशिष थी बाकी जो मेरे दोस्त हैं उनसे मैं touch में हूँ रहूंगी मुझे आजमा को मिलना है आजमा की life देखनी है मुझे Anjali की life दिली में उसने दिली में अपनी life इतनी मुझे बताई है कि मुझे एक हफ्ते के लिए Anjali के साथ उसकी life जीनी है और सबसे ज़्यादा किससे मिलना है? अभी मुनवर मेरे बाजू में ही रहता है तो उससे तो अबिसली मिलना सबसे ज़्यादा होगा मुझे उसके साथ फ्रेंचिप आगे ले जानी है वो बहुत अच्छा इंसान है बहुत इंस्पाइरिंग है अब बहुत भी मुनवर मेर कि पर देफिनेटली मुनवर अगे खेवी और और सफिंग मुनवर के साथ जादा मुनवर को आन्जली ती और स्छा समस्कूमूर के साथ बना इसे बीकिर पोगए जैलर और वार्डन मेरी लाइफ में बहुत स्पेशल है, स्पेशल रहेंगे मुझे याद है जब करन फर्स टाइम आये थे उसके बाद भी उन्होंने जिस तरीके से मुझे सपोर्ट किया, जिस तरीके से मुझे गाइदेंस देते थे मुझे लगा कि एसे इंसान को अगर कोई पसंद है तो वो कैसी होगी तो जब मैं तेज़सी से मिली तो मुझे लगा कि अप्रिटली अंडर्स्ट्री में घुस रही हूँ जो नहीं है मेरे लिए तो जिस तरीके से वेदर वो टीवी स्पेस हो, रियालिटी शो स्पेस हो या मुवीज हो मेरे लिए नहीं जगा है तो मुझे देखना है कि यह कैसे रहेगा मेरे लिए तो अगर आपको कुछ बोलता है तो आप उसको फ्रेस कैसे करते हो इन रियल लाइफ मैं ऐसे इंसान को मेरे लाइफ में आने ही नहीं देती हूँ क्योंकि मुझे लबता है कि ऐसे बहुत इंसान होते हैं जो नेगेटिविटी लेके आते हैं और मेरे लाइफ में ऐसे इंसानों के लिए जगा भी नहीं है और इसके अलावा हम आपको किसी शो में देखेंगे, या आप जाना चाहती हूँ? मैं सब करना चाहती हूँ, मैं जितनी भी options, opportunities आएगी, मैं सब में ट्राइ करूँगी, क्योंकि मुझे चाहिए कि मेरी representation हर जाला भी तो सो में एक मुमेंट था जिसमें निशाज जी ने आपका काफी साथ दिया था और करनवीर को डाटा गया था उस चीज़ के लिए तो उसके पारे में आपका क्या है जब भी कोई LGBTQ related topic show में आया था मैंने यही चाहा था कि उस topic को मैं एक sensitivity से, एक dignity से, एक grace से solve करूँ ना कि जगड़ा करके और मुद्दा बनाके लेकिन मुझे ऐसे लगा कि मेरे से ज्यादा बाकी के जो कह दिती है वो उसका फायदा उठा रहे थे और footage के लिए, दिखने के लिए वो उसका मुद्दा बना नारी से जुड़ी more updates के लिए हमारे Instagram को follow, Facebook को like और YouTube चानल subscribe करना ना भूले